हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Current Affairs Today का आज 26 एपिसोड आप लोगों के बीच लेके आया हूं, जिसमें आज का जो टॉपिक है वह है इतिहास, कला एवं संस्कृति से, जिसमें आज का जो टॉपिक है भारतीय वस्त्र शिल्प विरासत, जो है कि, कि हाल ही में यूनेस्को ने देश के 50 विशिष्ट एवं प्रतिष्ठित विरासतीय वस्त्रों की सूची जारी की है। तो ये Current Affairs से रिलेटेड है। जो जीएस पेपर जो फर्स्ट है उसमें क्या है, इतिहास, कला एवं संस्कृति है, तो उससे रिलेटेड ये जो टॉपिक है ये Current Affairs से रिलेटेड है। तो अगर आप यूपीएससी तथा विभिन्न स्टेट पीसीएस की तैयारी करते हैं तो इसको आपको लेके चलना पड़ेगा कि जो मतलब जो Current Affairs में जो कोई खोज होता है या कोई घटना घटता है जो अगर जिस विभिन्न टॉपिक से है तो उससे रिलेट करके लेके चलना पड़ेगा। तो जैसे कि यूनेस्को ने किया है कि 50 विशिष्ट एवं प्रतिष्ठित विरासत वस्त्रों की सूची की है, उसमें कौन-कौन से वस्त्र आते हैं और भारत में ब्रिटिश शासन के तहत शिल्प एवं उद्योग क्या स्थिति रही, ये सभी टॉपिक इस वीडियो में देखेंगे। तो और इस टॉपिक को अच्छे से समझने के लिए इसे जो संबंधित प्रश्न है, संभावित प्रश्न, उसको देख लेते हैं कि क्या है, तो जिससे टॉपिक को समझने में और आसानी रहेगा। क्या है कि प्रत्येक क्षेत्र में वस्त्रों की बुनाई की विशेषता स्थान, विशेषता स्थान, जलवायु एवं सांस्कृतिक प्रभावों के आधार पर विकसित हुई है। बिल्कुल सही बात कि कहीं की भी जो वस्त्र की बुनाई जो होती है उसकी विशेषता जो होती है वह स्थान, जलवायु एवं सांस्कृतिक के प्रभाव यानी उस पर टिका हुआ है, है ना, कि किस देश मतलब किस स्थान की, किस जलवायु की, किस संस्कृति की जो वस्त्र की जो स्ट्रक्चर होती है, मतलब बनावट होती है, कैसी होती है। भारत के कुछ प्रमुख वस्त्र शिल्प पर प्रकाश डालते हुए बताइए कि ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीतियों ने किस प्रकार भारतीय शिल्प एवं उद्योगों को प्रभावित किया। तो कह रहा है कि भारत के जो कुछ प्रमुख वस्त्र शिल्प थे उस पर प्रकाश डालने के लिए कह रहा है, और ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीतियों ने इस पर किस तरह से प्रभाव डाले, जो हमारे भारत के जो महत्वपूर्ण हस्तशिल्प था एवं उद्योग था उसको किस प्रकार से प्रभावित किया, इसे संबंधित इस टॉपिक में दिया गया है। तो आप जरूर इस वीडियो को अच्छे से देखें जिससे आपका यह क्वेश्चन बन सके। तो इसमें क्या है कि प्रमुख बिंदु क्या है कि यूनेस्को ने 21वीं सदी के लिए हस्तनिर्मित जो है पारंपरिक भारतीय वस्त्र की सुरक्षा, handmade for the twenty first century safeguarding traditional Indian textile दस्तावेज जारी किया है। यह दस्तावेज वस्त्रों के पीछे के इतिहास एवं किंवदंतियों को सूचीबद्ध करता है, उनके निर्माण के पीछे की जटिल एवं गुप्त प्रक्रियाओं का वर्णन करता है, उनकी घटती लोकप्रियता के कारणों का उल्लेख करता है और उनके संरक्षण के लिए रणनीति प्रदान करता है।
उसके बाद है कि दस्तावेज में सूचीबद्ध कुछ प्रमुख वस्त्र निम्नलिखित है, जिसमें क्या है कि तमिलनाडु से टोडा कढ़ाई और सुंगड़ी, हैदराबाद से हिमरू बुनाई। ये दोस्तों ये चीज़ को आप याद रखें क्योंकि ऑब्जेक्टिव में भी पूछे जा सकते हैं कि किस क्षेत्र से यह वस्त्र, ये मतलब क्या है वस्त्र आता है या किस क्षेत्र के यह वस्त्र प्रमुख वस्त्र है, ठीक है। तो उसी तरह क्या है कि हैदराबाद से हिमरू बुनाई और संबलपुर से बाधा टाई व रंजक बुनाई, है ना। उसके बाद गोवा से है कि कुनबी बुनाई, गुजरात से मसरू एवं पटोला, महाराष्ट्र से हिमरू और पश्चिम बंगाल से गार्ध कोराइल बुनाई है। कर्नाटक से इलकल और लंबाडी या बांजरा कढ़ाई, तंजावुर से सिल्कन नायकन पेट, कलमकारी आदि है। तो ये सब जो है कि प्रमुख क्षेत्र के प्रमुख जो है बुनाई है ये सब, तो आपको ध्यान रखना है ऑब्जेक्टिव के लिए, ठीक है। उसके बाद है कि उत्तर भारत से प्रलेखित कुछ प्रतिष्ठित हस्तशिल्प वस्त्रों में पानीपत से खेस, हिमाचल प्रदेश के चंबा रुमाल, लद्दाख से थिगमा या ऊनी टाई एवं डाई और वाराणसी से अवध जामदानी शामिल है। उसके बाद है कि जिसमें भारतीय पारंपरिक वस्त्रों के बारे में, तो भारतीय पारंपरिक वस्त्रों को निम्नलिखित श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, जिसमें क्या है कि चार श्रेणी है, एक दो तीन चार, है ना, जिसमें कढ़ाई वाले वस्त्र, प्रतिरोध रंजित वस्त्र, छपाई वाले वस्त्र और हाथ से बुने हुए वस्त्र। तो देखते हैं कि कढ़ाई वाले वस्त्र जो है फुलकारी, चिकनकारी, ये क्या है कि भारतीय पारंपरिक वस्त्रों की ये प्रमुख है, ठीक है। प्रतिरोध प्रतिरोध रंजित जो वस्त्र है उसमें बंधी बंधनी, इकत, छपाई वाले वस्त्र में कलमकारी, बगरू, छपाई आदि, हाथ से बुने हुए वस्त्र में बनारसी जरी वस्त्र, कश्मीरी शॉल इत्यादि, ये सब प्रमुख है भारत के। उसके बाद है कि अगला पॉइंट कि प्रत्येक क्षेत्र में वस्त्रों की बुनाई की विशेष विशेषता स्थान, जलवायु और सांस्कृतिक प्रभाव के आधार पर विकसित हुई है। बिल्कुल सही बात है कि जिस क्षेत्र की जलवायु जैसी होती है उस क्षेत्र की कपड़े की जो बनावट होती है उस जलवायु के अनुरूप होती है। ठीक है, भारत में ब्रिटिश शासन के तहत शिल्प एवं उद्योग कौन कौन से शिल्प उद्योग थे? तो भारतीय कपड़ा उद्योग जो था कि जैसे अंग्रेजों ने बंगाल पर विजय प्राप्त करने से पहले तक भारत सूती वस्त्रों के संदर्भ में दुनिया का सबसे बड़ा उत्पादक था। भारतीय वस्त्र अपनी उत्तम गुणवत्ता और उत्तम शिल्प कौशल के कारण अत्यधिक प्रसिद्ध थे। जिसमें अगला पॉइंट है कि इन वस्त्रों का दक्षिण पूर्व एशिया, जिसमें जावा, सुमात्रा और पिनांग और पश्चिम एवं मध्य एशिया में बड़े पैमाने पर व्यापार किया जाता था। सोलहवीं शताब्दी से यूरोपीय व्यापारिक कंपनियां भी यूरोप में बिक्री के लिए भारतीय वस्त्र खरीद रही थी।
अगला पॉइंट है कि 18वीं शताब्दी की शुरुआत तक भारतीय वस्त्रों की लोकप्रियता से चिंतित इंग्लैंड में उन एवं रेशम निर्माताओं ने भारतीय सूती वस्त्रों के आयात का विरोध करना शुरू कर दिया, जिसमें कि वर्ष 2000 वर्ष 1720 में ब्रिटिश सरकार ने इंग्लैंड में मुद्रित सूती वस्त्रों के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने वाला एक कानून कैलिको अधिनियम लागू किया। अगला है कि इस समय इंग्लैंड में कपड़ा उद्योग विकसित होना शुरू ही हुआ था। भारतीय वस्त्रों के साथ प्रतिस्पर्धा करने में असमर्थ अंग्रेजी उत्पादक भारतीय वस्त्रों के प्रवेश को रोककर देश के भीतर एक सुरक्षित बाजार चाहते थे। इंग्लैंड में सरकारी संरक्षण के तहत विकसित होने वाला पहला कैलिको प्रिंटिंग उद्योग था। कह रहा है कि अगला क्या है कि क्या आप अवगत हैं तो किन से, तो भारत में पारंपरिक वस्त्र कला कौन कौन सी थी, जैसे जामदानी बुनाई, पटोला बुनाई, छींट, बंधन डिजाइन, ये सब के बारे में मुख्य है जो सबके बारे में जानते हैं। तो जामदानी एक महीन मलमल वस्त्र है जिस पर आमतौर पर धूसर एवं सफेद रंग में सजावटी रूपांकनों को बुना जाता है। इसमें अक्सर सूती एवं सोने के धागे का मिश्रण इस्तेमाल किया जाता था। जामदानी बुनाई के सबसे महत्वपूर्ण केंद्र बंगाल में ढाका और संयुक्त प्रांत में लखनऊ थे। पटोला बुनाई दोस्तों इसको याद रखना है आपको, क्योंकि ऑब्जेक्टिव से, ऑब्जेक्टिव व्यू से या प्रीलिम्स व्यू से जो कहते हैं उससे यह इंपॉर्टेंट है कि कह देगा कि यह जामदानी बुनाई किस क्षेत्र में मुख्यतः ज़्यादा मतलब प्रमुख था, है ना। जैसे पटोला बुनाई या कहाँ के लिए मतलब कहाँ के लिए प्रसिद्ध था, तो उन ये सब आ सकते हैं। 19वीं सदी के मध्य में सूरत, अहमदाबाद और पाटन में पटोला बुना जाता था। इंडोनेशिया में अत्यधिक मूल्यवान होने के कारण यहाँ यह वहाँ की स्थानीय बुनाई परंपरा का हिस्सा बन गया। छींट, है ना, 19वीं सदी के मध्य में मसूलीपट्टनम में उत्पादित महीन कपड़े जिसे छींट पर डिजाइन का मुद्रण करके तैयार किया जाता था, इसका निर्यात ईरान एवं यूरोप को किया जाता था। बंदना डिजाइन क्या है, तो बंदना पैटर्न ज़्यादातर राजस्थान एवं गुजरात में तैयार किए जाते थे। नोट है कि 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत में बुनाई के प्रमुख केंद्र ढाका, मदुरा, पाटन, सूरत, बनारस थे। 18वीं शताब्दी में पूर्वी बंगाल, अब बांग्लादेश जो है, में ढाका सबसे प्रमुख कपड़ा केंद्र था। यह अपनी मलमल और जामदानी बुनाई के लिए प्रसिद्ध था। बिल्कुल विश्व में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध जो था मलमल के लिए वो प्रसिद्ध था ढाका। ठीक है, अब अगला देखते हैं।
कि भारतीय कपड़ा उत्पादक किस तरह से प्रभावित हुए। अब अंग्रेजों ने किस तरह से प्रभावित किया इसके बारे में देखते हैं कि ब्रिटेन में कपास उद्योग के विकास से भारत में कपड़ा उत्पादकों को कई तरह से प्रभावित किया, जिसमें है कि भारतीय वस्त्रों को अब यूरोपीय और अमेरिकी बाजारों में ब्रिटिश वस्त्रों के साथ प्रतिस्पर्धा करनी पड़ी। जिसमें पॉइंट है कि इंग्लैंड को वस्त्र निर्यात करना भी कठिन होता गया क्योंकि ब्रिटेन में आयातित भारतीय वस्त्रों पर बहुत अधिक शुल्क लगाया गया था। अगर आप इस हिस्ट्री पढ़े होंगे तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। उसके बाद है कि परिणाम क्या है कि इंग्लैंड निर्मित सूती वस्त्रों ने अफ्रीका, अमेरिका और यूरोपीय बाजारों से भारतीय वस्त्रों को सफलतापूर्वक बाहर कर दिया। जिसमें है कि अगला पॉइंट है कि भारत में हजारों बुनकरों बेरोजगार हो गए। इसका सीधा असर ग्रामीण महिलाओं पर पड़ा जो सूत काटने का कार्य करती थी। अगला पॉइंट है कि 1830 के दशक तक भारतीय बाजारों में ब्रिटिश सूती कपड़ों की भरमार हो गई। रेलवे की शुरुआत के साथ ब्रिटिश उत्पादों की पहुंच देश के कोने-कोने तक बढ़ गई। अब आगे के पॉइंट क्या है, आगे की राह, तो यूनेस्को के अनुसार दक्षिण एशिया में अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए प्रमुख चुनौतियों में से एक उचित सूची और प्रलेखन की कमी है। इसमें अगला पॉइंट है कि वस्त्र शिल्प भारतीय सांस्कृतिक विरासत के एक बहुत महत्वपूर्ण हिस्से का प्रतिनिधित्व करते हैं और सदियों से दुनिया के लिए आश्चर्य रहे हैं। अतः औद्योगिक बड़े पैमाने पर उत्पादन और नए देशों से प्रतिस्पर्धा के दबाव के बावजूद यह आवश्यक है कि इन प्रतिष्ठित विरासत शिल्पों का जायजा लिया जाए और समकालीन खजाने के रूप में प्रचारित किया जाए। तो ये टॉपिक आज का यहाँ ख़त्म हुआ। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। दोस्तों क्या है कि आपको खुद से एनालाइज करना है क्योंकि ये चीज़ आपके पास नहीं पहुंच पाता है, तो हम वीडियो के माध्यम से आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ज़रूर आपको अच्छा लगा है तो हमें कमेंट करें और लाइक भी करें और अपने दोस्तों के बीच भी शेयर करें। अगर आप वीडियो पे, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुँचे। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट एपिसोड में। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद।